हाई गाईज वेल्कम बैक टू मैं चैनल कैसे हो आप सब आई होप आप लोग अच्छे होंगे गाईज मैंने दसरा वीडियो बनाया है जाकर जरूर से आप लोग छेक आउट कर लेना जिस साड़ी का रिव्यू मैं देने जारी हूँ इसी साड़ी पे मैंने दसरा मेक अप लूग किया है तो प्लीज गाईज आप लोग जरूर से जाकर वीडियो देखना मेरा मैं वीडियो का लिंक देदूंगी डिस्किस्टिशन बॉक्स में वहाँ जाकर आप लोग लिंक पे क्लिक करके आप लोग मेरा वीडियो से ओर देखना गाईज एंड गाईज पसंद आया तो लाइक भी करना वीडियो को यह मैंने एमाजुन पेशे सोरी फ्लिप कट से मैंने यह साड़ी मंगवाई है यह दसरा मेक अप लूग के पपस से ही मैंने इसे मंगवाया यह साड़ कलर भी अच्छा लगा इसका जो कलर कमिनेशन यह डार्क पिंक जो मर्जेंटा कलर होता है मर्जेंटा के साथ यह वाइट का कलर कमिनेशन है कॉटल सिल्क में यह साड़ी है काफी अच्छी साड़ी लग रही है देखने में बहुत अच्छी लग रही है बेंगॉली टैप क यह देख सकते हो आप लोग यह इस तरह से है एंड इसका जो ब्लाउज है वो ब्लाउज कुछ ऐसा है इस टैप का है मैंने इस साड़ी के ब्लाउज नहीं सिलवाई थी मैं क्यों टेलर टाइम ले रहा था सिलने में लेट करता देने में इस लिए मैंने उस पर साड़ी पर दूसरा ब्लाउज लगा कर तब विडियो मैंने शुट किया है तो GUYS यह साडी काफी अच्छी है देखने में अच्छी लग रही है काफी बीउटिफू सा यहां जो ये गोल्डन का यहां पर work किया गया है ये work बहुत beautiful लग रहा है देखने में bucks traditional look आ रहा है जो कि traditional look लगना चाहिए दसारा में फेस्टिवल season में ट्रेडिशनल कपड़े ही अच्छे लगते हैं so मैंने उसी टाइप का देख करके मैंने ओर्डर प्लेस किया तो यह साड़ी मुझे 1,500 लग बग मतलब मैं एक रेशियो बता रही हूं बाकि मैं इसका लिंक देदूगी तो आप लोग चेकाउट कर लेना इसका क्या रेट है प्लेट ही मैं डिस्किस अंबॉक्स में डाल दूगी साड़ी अच्छी लग रही है कलर बहुत ब्यूटिफू लग रहा है फिलकुल ट्रडेशनल साड़ी जैसे लगना ची इस ट्रेप के लग रहा है तो मुझे यह अच्छा लगा जो नेक्ष साड़ी है वह मैंने मंगव वर्क बहुत अच्छा किया गया है विलकुल नीट और प्लीन वर्क एकदम मतलब कहीं भी रेशा या धागा नहीं दिख रहा है कुछ ऐसा स्टैप का नहीं है यह साड़ी देख सकते हो आप कुछ इस तरह से है इसका यह बॉर्डर है यह बॉर्डर है यह बाखी यह पूर पहने एक बाद लूक भी अच्छी आ रही है मैं इसका पिक्चर अभी एट कर दूँगी आप लोग में भी देख रहे है ना फुल लूक कुछ इस तरह से है यह देख सकते हो कुछ इस तरह से है यह ब्लाउज है यह ब्लाउज है Ji Christ and यह ब्लाउज के बॉडर के पो इन्होंने दिया है इसमें इतना लंभा ब्लाउज दिया है कि मतलब यह एक मीटर से भी ज्यादा है अगर आप लंबी असथिन के ब्लाउज चीलवाना चाहएहों then तो बड़े अराम से ईजी विम लंबी आस्तिं के ब्लाउज भी सिल जाएंगी इसमें लिंक गईस मैं डिस्क्यूशन बॉक्स में दे दूँगी वहां जाकर आप लोग चेक आउट कर सकते हो और जो नेच्ट साडी है गईस यह भी मैंने अजी ओपे से और किया है मुती ही यही पर पाण बंढ़े से कौड़त है investment काइस मैं इसमया कॉपन स्क्राइब संद्सक्राइब कर आप कोंड़े समय मैं यह बॉर्डर है यह पूरा जो बेस है इसका पूरे बेस पीस तरह का वर्क किया गया है यह फ्रेड वर्क है गोल्डन फ्रेड वर्क है यह कुछ इस तरह से है साड़ी की लेंद अच्छी खासी है लेंद कम नहीं है जितना होना ची उतना है साड़ी का लेंद यहांचल साड़ी का यह पर जो वर्क किया है आणिए या लग मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा Aud Tracy vz साड़ी कर देख साड़ी मैं अच्छा लग पूरे सारी का बीपनी साड़ी की और है यह उलाहा यह उट्प मुझे तो यह साड़ी ज्यादा अच्छी लेगी इनों साड़ियों में मैं इसके लिए रिकमंड करूँगी आप लोग आउडर प्लेस कर सकते हो यह साड़ी मुझे 1,600 में मिना है लिंक मैं नीचे डिस्क्रिशन बॉक्स में दे दूँगी वहाँ जाकर आप लोग चेक आउट कर सकते हो तो आपको यह मेरा वीडियो कैसा लगा आपको अगर यह मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज गैस प्लीज लाइक करना न भूले और वीडियो पसंद आया हो गैस तो मेरे वीडियो को आप लोग सब्सक्राइब जरूर से करें चली मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई